जय बाबा की, आप सबको प्रणाम। आज का विषय है गुरु महिमा, गुरु कृपा, गुरु शक्ति। भक्तों, गुरु महिमा का जितना बखान किया जाए उतना कम है। गुरु वो समुद्र है जिसकी गहराई को कभी नापा नहीं जा सकता, ना तो आज तक किसी ने नापा है और न ही कभी नापा जाएगा, क्योंकि कहा जाता है कि गुरु वो होते हैं जो परमात्मा के सबसे अत्यधिक प्यारे होते हैं। क्योंकि बताया जाता है कि प्रकृति और परमात्मा के सानिध्य में जब पृथ्वी पर एक अच्छी आत्मा की जरूरत होती है तो एक गुरु को परमात्मा अवतरित करते हैं जो जन कल्याण करते हैं और इंसान की भलाई के लिए कार्य करते हैं और भागवतता का प्रचार प्रसार करते हैं। एक सच्चे गुरु की निशानी यही है कि वो कभी भी अपनी महिमा का बखान किसी के सामने नहीं करता है, लेकिन गुरु की महिमा कभी छुपती भी नहीं है। गुरु तो गुरु होते हैं, सबसे बड़े गुरु महादेव हैं और महादेव की ही ये वंशावली होती है जो गुरु परंपराएं हैं। आज मैं आपको एक ऐसी सत्य घटना बताऊंगा जो मेरे साथ हुई है और गुरु कृपा से कैसे मेरी एक कठिन साधना हुई और गुरु आशीर्वाद, गुरु शरण की महिमा का बखान आज की वीडियो में आप सुने। जब मैं अपने गुरु महाराज से मिला था तो उन्होंने सर्वप्रथम मुझे ये बताया था कि अगर आपको परमात्मा के सानिध्य में जाना है, गहरे ध्यान में जाना है, समाधि में जाना है, तो सबसे पहले आपको अपने ऊपर ही कार्य करना होता है। हमारे ऊपर देखिए, सबसे ऊपर परमपिता परमात्मा है। परमात्मा के सानिध्य में आत्मा होती है, आत्मा के नीचे मन है, मन के नीचे बुद्धि है, बुद्धि के नीचे इंद्रियां हैं, इंद्रियों के नीचे पांच भूत हैं, पांच भूत के नीचे वासनाएं होती हैं। तो ये एक सिस्टम है जिस जिससे सारा ये सिस्टम चलता है, सारी प्रकृति चलती है। तो मेरे गुरु महाराज ने बताया कि अगर आपको अध्यात्म के भीतर जाना है तो सबसे पहले आपको पांच भूत पे वश करना होगा। पांच भूत अर्थात काम, क्रोध, मोह, लोभ, अहंकार। लेकिन इनमें सबसे पहले काम पे ही काम को साधा जाता है। काम अर्थात आपके भीतर की वासनाएं, जिस चीज की आपको जरूरत नहीं है उसकी अधिकता क्यों ली जाए, तो वो वासना पे नियंत्रण। और काम में सर्वप्रथम काम वासना आती है, क्योंकि जब तक आप ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करते हैं तो आपके भीतर की ऊर्जा नहीं बढ़ेगी, और जब तक आपकी ऊर्जा जो मूलाधार में सोई हुई है, जब तक वो आपके आज्ञा से होकर सहस्त्रार तक नहीं पहुंचेगी, जब तक आप नहीं जाग पाएंगे, जब तक आपको अध्यात्म ज्ञान प्राप्त नहीं होगा। तो मूलाधार की ऊर्जा को ऊपर उठाने के लिए और उसको संचित करने के लिए आपको ब्रह्मचर्य की जरूरत होती है। तो मेरे गुरु महाराज ने सबसे पहले मेरी काम की साधना कराई थी। ये इकतालीस दिन की साधना थी। वैसे तो इसमें गुरु महाराज ने मुझे ज़्यादा कठिन कार्य नहीं दिए थे। एक तो ब्रह्मचर्य का पालन था और क्रोध नहीं करना, मन को शांत रखना, अधिक मसालेदार भोजन न करना। लेकिन ये साधना मेरे लिए इतनी आसान भी नहीं थी कि इकतालीस दिन का अखंड ब्रह्मचर्य मैं निभा पाऊं। लेकिन गुरु शरण में रह के ये कार्य कैसे कैसे हुआ, मैं इस घटना को आपसे सुनाता हूँ। और ये घटना मैं उन लोगों के लिए ये वीडियो बनाने का मेरा उद्देश्य ये है कि जो गुरुओं से प्रेम करते हैं, गुरुओं को चाहते हैं, और गुरुओं के बारे में मैं तो तुच्छ हूँ, मैं तो गुरु के बारे में क्या बता सकता हूँ, कुछ भी नहीं बता सकता हूँ। लेकिन जो मेरे अपने अनुभव हैं, कम से कम मैं आपके साथ वो शेयर ज़रूर कर सकता हूँ, जिससे आपको ये पता लगे कि गुरु वो समुंदर है जिसकी कोई छोर नहीं, मतलब ना उसका किनारा है ना उसकी कोई तली है। गुरु बहुत गहरा है। गुरु कहो या महादेव कहो, बात देखो एक ही होती है अगर आप इसको समझे तो, क्योंकि गुरु के भीतर आत्मा है और आत्मा के भीतर परमात्मा है, तो फर्क कुछ नहीं है, सब कुछ एक ही है। खैर, मैं आपको बताता हूँ कि मेरी इकतालीस दिन की साधना थी और उस साधना में मेरे को ब्रह्मचर्य का पालन करना था। तो पहले दिन से साधना गुरु से आशीर्वाद लेके मैंने उस साधना को शुरू किया। धीरे धीरे एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, ऐसे धीरे धीरे करके चालीस दिन हो गए। चालीस दिन के इकतालीस इकतालीसवां जब मेरा दिन हुआ तो उस दिन मैं अपने गुरु महाराज से मिला और मैंने गुरु महाराज को दरअसल उस दिन रविवार था और गुरु महाराज से बाबा जी के धूने पे गुरु महाराज से मुलाकात हुई। तो मैंने गुरु महाराज से कहा कि गुरु महाराज, आपकी कृपा से और आपके आशीर्वाद से एक आज आज चालीसवां या इकतालीसवां दिन था। तो मैंने बोला कि गुरु महाराज आपकी कृपा से ये चालीस दिन हो गए हैं और मुझे डर लग रहा है कि आज की रात शायद मेरी साधना खंडित ना हो जाए, क्योंकि देखो जब हम रात को सो जाते हैं तो हमारे साथ कोई भी घटना घट सकती है और सपने में कुछ भी आ जाए उल्टा सीधा तो कुछ भी हो सकता है, क्योंकि है तो हम एटलीस्ट एक सामाजिक और भौतिक जीवन में ही तो हैं।
इतना अभी सदय नहीं है, स्वयं को जाना नहीं है, तो वासनाएँ खींच लेती हैं अपनी ओर। लेकिन जब गुरु की कृपा हो तो बाल बांका नहीं हो सकता आपका। तो क्या हुआ, मैंने गुरु महाराज को कहा कि गुरु महाराज आज चालीसवां दिन है और मुझे डर लग रहा है कि आज की आज आज का दिन मेरा ये किसी तरह से क्रॉस हो जाए आपकी कृपा से, तो ये मेरी साधना सफल हो जाएगी। तो गुरु महाराज ने कहा कि डर ना, डर मत तू, मैं बैठा हूं ना, अरे मैं बैठा हूं तो, तो तेरे भीतर डर किस बात का। तो गुरु महाराज के वाक्य मैंने सुना, उनका आशीर्वाद लिया, उनको प्रणाम किया और आ गया वहां से। तो लेकिन बुद्धि बड़ा जोर मारती है, डराती है हमें, हमेशा ही बुद्धि डराती है, भयभीत करती है। तो उस रात को मैं सो नहीं पाया कि मुझे डर लग रहा था कि अगर मैं सो जाऊंगा और सपने में कुछ गलत चीज आ गई तो साधना शायद खंडित ना हो जाए। और बड़ा डरता रहा, रात के बारह एक बज गए और मैं सो नहीं पाया। तो जो मेरी लाइफ पार्टनर है वो, उन्होंने मुझसे कहा कि आप सो क्यों नहीं रहे? तो मैं कह रहा कि मुझे डर लग रहा है कि मेरी साधना खंडित ना हो जाए, इसलिए आज मैं पूरी रात जाग के ही काटूंगा। लेकिन शरीर है, ओवरलोड हो गया और जैसे ही बारह एक बजे मुझे नींद आ गई, कब नींद आई मुझे कुछ नहीं पता, मैं सो गया। और सोने के बाद कुछ देर बाद दो या तीन बजे का शायद समय था, <coughs> जैसे ही मैं गहरी नींद के अंदर पहुंचा तो कुछ देर के बाद मुझे अनुभव हुआ कि मैं किसी अन्य लोक में पहुंच गया हूं। और जिस लोक में मैं पहुंचा वहां पे बड़ी सुंदर अप्सराएं थी, परियां थी और बड़े सुंदर पेड़ पौधे, जीव जंतु, और वहां सूर्य की किरणें सफेद नहीं थी, सुनहरी थी। तो वो जो सुनहरी किरणें उन अप्सराओं और परियों के ऊपर पड़ रही थी ना, तो उनका उनका शरीर भी सुनहरा दिख रहा था। तो वहां मैंने देखा कि एक देव कन्या बैठी हुई और वो बड़े घूर घूर के मेरे को देख रही थी। और वो इस तरह का आकार, शरीर का आकार मैंने पहले कभी नहीं देखा था। बड़ा सुंदर आकृति थी उनकी, कोई कोई दिव्य आत्मा थी, पता नहीं कौन था, मुझे इतना नहीं पता उसके बारे में। पर जैसे मैंने देखा कि उसके शरीर से सुनहरी रोशनी निकल रही है, तो मैं धीरे धीरे उसके उसकी तरफ बढ़ता चला गया। जब मैं आगे जाता गया जाता गया तो मुझे ऐसा लगा कि ये हो क्या रहा है मेरे साथ, मैं बड़ा डर से गया और मतलब उसकी ओर आकर्षित होता चला गया, ना चाहते हुए भी उसका आकर्षण इतना अधिक था कि उसकी तरफ मैं खिंचता चला गया, खिंचता चला गया। लेकिन ये मुझे पता लगा कि ये स्वप्न अवस्था नहीं है, ये या तो तंद्रा थी या अनिंद्रा अवस्था थी, जिसमें मैं किसी लोक में किसी शक्ति के वशीभूत होके, कहते हैं कि परमात्मा भी परीक्षा लेते हैं, गुरु भी परीक्षा लेते हैं, तो परीक्षा तो देनी पड़ती है साधनाओं में, और वो मेरी आखिरी परीक्षा थी। तो मैं उसकी तरफ खींचता चला गया और मैं बड़ा भयभीत हो गया। और उसके बाद एकदम से मुझे ऐसे लगा कि मैं ये हो क्या रहा है मेरे साथ, ये इतन, इतनी सुंदर अप्सरा मैंने कभी देखी नहीं। तो एकदम से अचानक मेरे कान में आवाज आई, बड़ी प्यारी, बड़ी सुरीली, बड़ी मधुर, और उस वो आवाज़ तीन बार मेरे कान में आई। मुझे आज भी वो आवाज़ बड़े अच्छे से याद है। तो कान में आवाज़ आई, उठ जा, उठ जा, अरे उठ जा। तो जैसे ही ये कान में आवाज़ पड़ी, अरे उठ जा, तो मैंने देखा ये आवाज़ जानी पहचानी है और मैं मैं कहाँ हूँ, मैं कहाँ आ चुका हूँ। बड़ा भयभीत हुआ और एकदम से मेरी आंख खुल गई और आंख खुल के ही जैसे मैं बैठा, तो बैठने के बाद मुझे पता लगा कि भैया कि आप साधना पे हो और आज आखिरी दिन है और दिन निकलने से पहले अगर साधना खंडित हो जाती तो सब कुछ गड़बड़ होना था। लेकिन गुरु महाराज की कृपा देखो कि मैं कहाँ, मेरे गुरु कहाँ, मैं भी सोया हुआ और मेरे गुरु भी उस समय शायद आराम ही कर रहे होंगे रात के दो तीन बजे, और गुरु की कृपा से मेरे कानों में आवाज आई और मेरी साधना को खंडित होने से उन्होंने बचा लिया। भाई ये मेरी बुद्धि से परे का विषय है, ये सब कैसे हुआ, गुरु महाराज ने कैसे किया, मैं नहीं जानता। गुरु के, गुरु को ना तो पढ़ा जा सकता और ना समझा जा सकता, लेकिन गुरु की कृपा से मेरी आंख खुल गई और मैं दोबारा से इसी दुनिया में आ गया और जाग गया। तो गुरु ने जगा दिया। तो इस, इस सिचुएशन से गुरु मुझे निकाल सकते हैं और कानों में आवाज डाल सकते हैं। इतनी दूर बैठ के कानों में जो आवाज डाल सकता है तो वो कोई साधारण आत्मा नहीं होगी। कहते हैं कि मैंने सुना है, महान आत्माओं से सुना है कि देखो जो जागा है वही दूसरे को जगा सकता है। गौतम बुद्ध भी कहते थे कि अपो दीपो भव, अपना दीपक स्वयं जलाओ। तो जो जागा है वही जगा सकता है। मेरे गुरु महाराज शरीर से भले ही सोते हैं, लेकिन उनकी आत्मा सदैव जागृत रहती है। वो अपने बच्चों को, अपने परिवार को, अपने गुरु परिवार को, अपने चाहने वालों को, अपने भक्तों का सदैव ध्यान रखते हैं। और ऐसी महान आत्मा का जितना बखान किया जाए उतना कम है। तो मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है, अगर आप सच्चे गुरु की शरण में हैं तो आप निर्भय हो जाएं, आपका कोई बाल बांका नहीं कर सकता, चाहे कितना ही बड़ा वो तांत्रिक हो, कितना ही अच्छी प्रवृत्ति का हो या कितना ही बुरी प्रवृत्ति का हो, चाहे इस लोक का हो, चाहे दूसरे लोक का, चाहे कहीं का भी हो, अगर गुरु का हाथ आपके सिर पे है तो आपका कोई बाल बांका नहीं कर सकता। तो ऐसी महान आत्मा को सानिध्य में, शरण में आप सदैव रहें। और गुरु को पाने के लिए सबसे सरल मार्ग आज मैं आपको बताना चाहूंगा।
ना वो ज्ञान है, ना वो ध्यान है, ना वो शक्ति है, ना वो आराधना है, ना वो पूजा है। गुरु को और परमात्मा को सिर्फ एक ही माध्यम है जिसके माध्यम से उनको पाया जा सकता है पूर्णतः 110%, तो वो मार्ग है प्रेम का। प्रेम के वशीभूत सारा ये संसार है और शाश्वत सत्य परमात्मा भी प्रेम के अधीन है। तो आप सब सुनने वाले भाई और मेरी प्यारी प्यारी बहनों और माताओं, आप सबको मैं यही कहना चाहूँगा कि गुरु की शरण में रहें और अपने गुरु से हृदय से प्रेम करें, बुद्धि से नहीं, हृदय से प्रेम करें। तो ऐसी महान आत्मा जो सदैव मेरी हर साधना में मेरी मदद करती है। और एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगा, आज तक मेरी जितनी भी साधनाएं हुई हैं, एक भी साधना मेरी मेरे तप से नहीं हुई है, मेरी गुरु कृपा से हुई है। मैं तुच्छ हूँ और भौतिकता में उलझा रहता हूँ, परंतु गुरु महाराज मेरे बड़े पहुंची हुई एक शुद्ध चैतन्य आत्मा है, जिनका बखान मैं नहीं कर सकता, शब्दों में उनको ना तो समेट सकता, ना ही आपको समझा सकता। तो ऐसी महान आत्मा के चरण कमलों में मैं दंडवत प्रणाम करता हूँ। प्रणाम गुरुदेव, जय बाबा की, जय माता की। आप सबको भी प्रणाम।